हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप लोग को UPSI result 2021 के बारे में बताने वाले हैं और इस वीडियो में आप लोगों को पूरा कंप्लीट डिटेल्स में बताने वाले हैं कि आपका इसमें रिजल्ट डेट आपका कब तक आएगा, रिजल्ट आपका फिर दौड़ कब तक होने वाला है और DVPST में आपका क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, फिर आपको इस एग्ज़ाम में कितना मिनिमम मार्क्स क्वालिफाई करने के लिए लाना होगा। तो चलिए इस वीडियो में कंप्लीट देखते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो सबसे पहले इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि आपका जो रिजल्ट जो है कब तक आने वाला है। तो सब लोग यहाँ पे बता रहे हैं, जितने भी सारे यूट्यूब में भरे पड़े हैं, कि आपका जो रिजल्ट है होली के बाद आने वाला है। लेकिन इतना उम्मीद कीजिए आप कि आपका रिजल्ट जो है 25 के बाद ही आएगा, क्योंकि अभी इसका रिजल्ट तुरंत नहीं आने वाला होली के बाद। और सेकंड पॉइंट में ये बात करते हैं फ्रेंड्स कि आपका दौड़ कब तक होगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे DVPST में आपका क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो जैसे ही आपका ये UPSI का रिजल्ट आता है वैसे ही उसमें आपका लिखा रहेगा you are qualified for DVPST। तो उसमें आप वहाँ पे देख लीजिएगा। उसके बाद जैसे ही आपका DVPST होगा उसके 10 दिन के बाद तुरंत आपका दौड़ स्टार्ट हो जाएगा। तो जिनका जिनका नंबर अगर अच्छा खासा बन रहा है तो वो लोग अपना दौड़ को कंटिन्यू रखिए और आप लोग को डिमोटिवेट नहीं होना है। और इसमें चलिए बात करते हैं कि क्या-क्या आप लोग को DVPST में डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि आपका डिग्री का सर्टिफिकेट लगेगा, यानी कि जो लोग ग्रेजुएशन पास आउट हैं उनके लिए। उसके बाद सेकंड जो आपका सर्टिफिकेट लगेगा आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, यानी कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। उसके बाद आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। फिर आपको टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट चाहिए और उसके बाद कोई भी एक पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये सब आपका सर्टिफिकेट चाहिए। इतना तो ये कंपलसरी सर्टिफिकेट है। उसके बाद एक दो पॉइंट अगर और कोई भी सर्टिफिकेट होगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो में बता दूंगा। उसके बाद चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे फोर्थ पॉइंट है मिनिमम मार्क्स टू क्वालिफाई, यानी कि आपको क्वालिफाई करने के लिए कितना कम से कम नंबर लाना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं जनरल कैंडिडेट्स का। तो आपका यहाँ पे जो कट ऑफ रहने वाला है वो 108 से लेके यहाँ पे आपका 115 के बीच में रहने वाला है। और इतना नंबर के बीच में जिनका मार्क्स आ रहा है समझ लीजिए वो सेफ स्कोर के अंदर है। अब यहाँ पे बात करते हैं ओबीसी का फ्रेंड्स, तो जिनका यहाँ पे 102 से लेके यहाँ पे 110 के बीच में है तो वो भी समझ लीजिए आप सेफ स्कोर के अंदर है। अब यहाँ पे बात करते हैं EWS candidates का, तो जिनका यहाँ पे 100 से लेके यहाँ पे 108 के बीच में आ रहा है तो आप समझिए सेफ स्कोर के अंदर है। और यहाँ पे बात करते हैं एससी कैंडिडेट्स का, तो जिनका यहाँ पे 98 से 106 के बीच में अगर आ रहा है तो आप समझिए वो भी सेफ स्कोर के अंदर है। और यहाँ पे एसटी कैंडिडेट्स का बात करते हैं तो जिनका 90 से लेके 98 के बीच में बन रहा है वो भी समझिए आप सेफ स्कोर के अंदर है। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना।